चलिए सभी को जय हिंद, वंदे मातरम। सभी कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। जैसा कि आपको पता है कि ये फिज़िक्स की क्लास हो रही है जो कि एन ए टेक वाले स्टूडेंट्स हैं, जो आर्मी टेक्निकल वाले स्टूडेंट्स हैं, CDS/AFCAT, तो सभी के लिए क्लास है, ठीक है। और सबसे पहले आप सभी को मैं फिर एक बार बताना चाहूँगा, जन्माष्टमी के इस पर्व पे आप सभी को 40% ऑफ मिल रहा है ऐप के परचेजेस पे। बस ध्यान रखना है कि ऑफ़र कब तक है, थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त तक है। तो जो भी आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स हैं, प्लीज़ आप उनके साथ ये डील ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी फ़ायदा इस चीज़ का मिले, ठीक है। सभी को जय हिंद। चलिए लक्ष्य, माही, गणेश, फटाफट जो जो बच्चे आ रहे हैं फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखते जाएं। कोई नहीं, लक्ष्य इस बारे में बाद में बात करते हैं। आदित्य जय हिंद, इस बारे में बात करेंगे, ठीक है। सिसोदिया जय हिंद, जय द्वारकाधीश। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, और सभी को पता है कि हम क्वेश्चंस कर रहे थे, तो चलिए क्वेश्चंस का सिलसिला फिर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ओमवीर जय हिंद, ठीक है। तो कल कुछ क्वेश्चन किए थे, तो आज हम सिर्फ क्वेश्चन करने वाले हैं। तो फटाफट क्वेश्चन को आपके सामने मैं प्रेजेंट करता हूं और लेट्स से थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि सभी बच्चे पढ़ पाएँ। चलिए क्वेश्चन आपके सामने है, फटाफट क्वेश्चन को पढ़ें। जय हिंद Rohit Sharma, Rajesh, lifeline, good evening. Okay, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर क्या है? सत श्री अकाल भूपेंद्र, जय हिंद सोनू। एक व्यक्ति प्लस टू डी का चश्मा पहनता है तो वो किससे पीड़ित है? अब यहाँ पर आपको पूछा गया है वो किससे पीड़ित है, कौन सी बीमारी उसको हुई है। अगर उसका चश्मा जो है, अगर उसका जो वो पहन रहा है वो चश्मा कैसा है, प्लस टू डी का है, ठीक है। चलिए ऑप्शन आने स्टार्ट हो गए हैं। तो आपको देखो यहाँ से समझना क्या है, सबसे पहले आप चीज़ यहाँ पर देखोगे कि चश्मे का जो ये आपको पावर दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, पावर। पावर कितना दिया हुआ है, प्लस का टू डी। कितना दिया हुआ है, प्लस का टू डी। तो इसका क्या मतलब होगा, पहली चीज आप सभी को पता है कि इसकी पावर क्या है, प्लस की है। पावर प्लस की है यानी कि इसका फोकल लेंथ, इसका जो फोकस दूरी है वो भी प्लस की है। और जो फोकस दूरी होती है, सबसे पहले ध्यान रखना वो किसके लिए होती है, पॉजिटिव, कॉन्वेक्स। किसके लिए होती है, कॉन्वेक्स। और कॉन्वेक्स जो होता है वो दूरदृष्टि दोष के अंदर काम में लिया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और सभी बच्चों ने बिल्कुल सही जवाब इसका दिया है। इस बीमारी को लॉन्ग साइटनेस बोलते हैं, हाइपरमेट्रोपिया बोलते हैं। अगर ये हमारा फॉर एग्जांपल मायोपिया होता है ना, तो मायोपिया के अंदर हम कॉनकेव यूज़ करते हैं और कॉनकेव जो होता है उसकी फोकल लेंथ हम नेगेटिव लेते हैं तो उसकी पावर भी हमारी नेगेटिव हो जाएगी। तो इसमें शक्ति जो नेगेटिव होती है, तो अगर आपको चश्मा माइनस में दिया होता तो हम इसका इस्तेमाल करते। ठीक है, बात समझ में आ गई, वेरी गुड बच्चों, सभी का बिल्कुल सही जवाब है। तो फर्स्ट का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। चलिए सेकंड क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन आपके सामने है। चलिए सेकंड क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। ओके, सेकंड क्वेश्चन कह रहा है दो समतल दर्पण परस्पर 45 डिग्री का कोण बनाते हैं, इनके मध्य एक वस्तु रख दी जाती है तो बनने वाले कुल प्रतिबिंब संख्या क्या होगी। बहुत ही सरल सा प्रश्न है, ऐसा क्वेश्चन हमने कल भी देखा था और कल भी इसके बारे में हमने बात करी थी। ठीक है, चलिए सभी बच्चों से गुजारिश है इसका जवाब दें फटाफट। ओके, अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये लॉजिक जो है ये हमारा नंबर ऑफ इमेजेस का है, कितने संख्या की हमारी इमेज बनती है। तो यहाँ पर 45 डिग्री दिया हुआ है, तो हमें पता है पहले हम क्या करेंगे, 360 बटा थीटा करेंगे, तो ये हमारा आ जाएगा 360 बटा पैंतालीस। 360 बटा पैंतालीस जो अगर आप करोगे, ठीक है, तो इसका आंसर देखिए क्या आएगा। सॉल्व कर लेते हैं इसको। तो ये देखिए फाइव की टेबल से गया तो ये नौ हो गया, ये आपका हो गया सात और ये हो गया दो, बहत्तर आ गया। ठीक है, तो ये आ गया आपका चौबीस, ये आ गया आठ। तो आपका एन कितना आ रहा है, आठ आ रहा है। बट आठ कैसी संख्या है, इवन संख्या है, तो इवन संख्या हम लेते नहीं हैं, हम एन माइनस वन करते हैं। एन माइनस वन करेंगे तो आंसर आ जाएगा सात। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, और सभी बच्चों ने बिल्कुल सही जवाब भी दिया है। ध्यान रखना, अगर संख्या आठ होती है तो ये हमारा इवन संख्या है, और इवन संख्या में से जब हम एक घटा देंगे तो वो हमारी ऑड संख्या हो जाएगी। तो इस क्वेश्चन का right answer option number C है, और सभी बच्चों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। चलिए तीसरा प्रश्न हम देखते हैं। तीसरा प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, समतल दर्पण पर एक किरण अभिलंबवत अपतित, आपतित हो रही है तो परावर्तन का कोण क्या होगा। तो यहाँ पर हमें परावर्तन के कोण के बारे में पूछ रहे हैं। चलिए फटाफट इसका जवाब दीजिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड है ये। अब देखिए इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो आपसे देखिए जो भी चीज़ यहाँ पर बोली है आप उसको डायग्राम में यानी कि आप उसको एक फिगर में बदल लीजिए ताकि आपको समझने में आसानी होगी। अब ये बोल रहा है कि समतल दर्पण है और समतल दर्पण पर वो क्या कह रहा है, एक किरण अभिलंबवत अपतित हो रही है, तो यानी कि अभिलंब यानी कि 90 डिग्री पर आ रही है, तो ये हमारी इंसिडेंट रे हो गई। क्या हो गई? इंसिडेंट रे। अब ये बोल रहा है कि परावर्तन का कोण क्या होगा। परावर्तन यानी कि जो भी हमारा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है वो क्या होगा। फटाफट इसका जवाब दीजिए। वेरी गुड बच्चों, ए 90 डिग्री जो कह रहे हैं वो गलत है। देखिए 90 डिग्री नहीं होगा। पहली चीज ध्यान रखो कि रिफ्लेक्शन के अंदर हमें पता है अगर कोई परावर्त, अगर कोई किरण आती है और अगर वो परावर्तित होती है तो ये एंगल आई एंगल आर के बराबर होता है। अब ये स्थिति में बोल रहा है कि अगर ये इसी पर आ जाए तो ऑब्वियसली बात है इसी पे वापस परावर्तित होगी। तो ये जिस लाइन पे यहाँ पर पड़ रही है ये तब होगा जब दर्पण के साथ 90 डिग्री कोण होगा। तो अगर आपसे कोई पूछ ले कि ये जो परावर्तित किरण है इसका दर्पण के साथ कितना कोण है तो 90 डिग्री लेना है, बट हम तो हमेशा एन के साथ नापते हैं। एन के साथ नापेंगे तो एंगल आई भी जीरो हो गया, एंगल आर भी जीरो हो गया। और ध्यान रखना जो हमारा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होता है, परावर्तन कोण होता है, वो अभिलंब के साथ ही मापा जाता है। क्या ये क्लियर है? बात समझ में आ गई? तो इसका right answer option number A हो जाएगा और सभी बच्चों ने इसका बिल्कुल सही जवाब भी दिया है। तो ये जो चीज़ मैंने समझाई है यहाँ पर लिख दी है, आप इसको एक बार पढ़ लें, ठीक है। बात समझ में आ गई सभी को? चलिए आगे चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे। ओके, फोर्थ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है कि उत्तल दर्पण की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है, उसकी वक्रता त्रिज्या क्या होगी। चलिए फटाफट इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए, सभी बच्चे इसका जवाब देंगे। आपको देखो यहाँ पर बोल रहा है कि दर्पण कौन सा है, दर्पण आपके सामने कौन सा है, तो ध्यान रखना दर्पण है उत्तल दर्पण यानी कि कॉन्वेक्स मिरर, मिरर की यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है। तो ध्यान रखना मिरर की यहाँ पर बात हो रही है, तो ये हमारा ये वाला दर्पण है। अब ये क्वेश्चन बेसिकली सिंपल सा है, फोकस दूरी आपको दी गई है यानी कि फोकल लेंथ आपको दी गई है 20 सेंटीमीटर, आपको बताना है आर का मान कितना होगा। हमें पता है कि जो एफ होता है और जो सी होता है, तो ये दूरी जो होती है आपकी ये आर होती है और ये दूरी आपकी एफ होती है। तो ये जो आर का आधा कर देते हैं यही तो एफ होता है। तो फोकल दूरी जो होती है वो त्रिज्या की आधी होती है। सिंपल सा क्वेश्चन है, बट अभी हमें यहाँ पर पूछा क्या है, आर पूछा है, तो आर हमारी क्या हो जाएगी, टू एफ हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, टू एफ। ये रिलेशन समझ में आ गया, बट हमें यहाँ पर टू एफ करना है, फोकल लेंथ का डबल करना है। फोकल लेंथ हमारी 20 है तो आंसर आ जाएगा 40 सेंटीमीटर। बात समझ में आ गई। तो अगर मैं ऑप्शन को यहाँ पर मिलाता हूँ तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। सभी बच्चों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, option number D is a correct answer. Clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, पांचवा प्रश्न देखते हैं। पांचवा प्रश्न थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ, थोड़ा सा थ्योरेटिकल प्रश्न है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आराम से इसको पढ़ लीजिए, ठीक है।
क्वेश्चन को आराम से एक बार पढ़ लीजिए और इसका जवाब मुझे दीजिए। बायलैंग्वेल है, दोनों लैंग्वेज में लिखा हुआ है। क्वेश्चन को एक बार मैं रिपीट जरूर कर देता हूँ। क्वेश्चन यहाँ पर क्या कह रहा है, पृथ्वी पर किसी प्रक्षेप को तारे झिलमिलाते प्रतीत होते हैं, इसके बारे में क्या कहा जाता है, कहा कहा जा सकता है। यानी कि आपको बोल रहा है कि जो तारे आपके झिलमिलाते हैं, यानी कि ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स जो होता है वो किससे सही डिस्क्राइब हो रहा है। आपको यहाँ पर ऑप्शंस दिए हुए हैं। पहला है कि तारे सतत प्रकाश उत्सर्जित नहीं करते, the fact that stars do not emit light continuously. क्या वो जो झिमझिम करते हैं उसका कारण ये है कि वो जो लाइट निकलती है तारों से वो रुक रुक के आती है, तब वो हमें ऐसे दिखाई देते हैं। तो I think ये ऑप्शन तो ऑटोमेटिकली गलत ही होगा, इसमें तो इसका कोई ऐसा नहीं है, लाइट तो हमेशा लगातार ही आती है। दूसरा ऑप्शन पढ़ते हैं, तारों के प्रकाश उनके वातावरण द्वारा बार बार अवशोषण होता है। एब्जॉर्प्शन की बात कभी नहीं होती है, ये कभी भी हम अवशोषण यानी एब्जॉर्प्शन की बात नहीं करते हैं। अगला पढ़ते हैं, तारों के प्रकाश का पृथ्वी के वातावरण द्वारा बार बार अवशोषण होना। पहली चीज में देखो क्या था, उसके वातावरण के कारण हो रहा है, नहीं, ना ही पृथ्वी के वातावरण के कारण हो रहा है, अवशोषण के कारण बिल्कुल नहीं होता है, ध्यान रखना। तो इसका होता है हमारा अपवर्तनांक। याद करो मैंने बताया था ट्विंकलिंग ऑफ स्टार, तारों का जो झिलमिलाना होता है वो अपवर्तन के कारण होता है, और अपवर्तन का मतलब होता है माध्यम का चेंज होना, माध्यम का चेंज होना यानी कि किसी का अपवर्तनांक में उतार चढ़ाव आना। तो इसका मतलब यह है कि पृथ्वी से वातावरण के अपवर्तनांक में उतार चढ़ाव के कारण, फ्लक्चुएशन के कारण, तो इसका right answer option number D हो जाएगा। बात समझ में आ गई? तो यहाँ पर आपको ऑप्शन वाइज ऑप्शन वाइज चलना है और चीज़ों को समझना है, ठीक है। सी सी आंसर नहीं होगा, काफ़ी बच्चे सी आंसर लिख रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। प्रकाश कभी भी अवशोषित नहीं होगी तारों की, और ऐसा थोड़ी है कभी अवशोषित होगी कभी उत्सर्जित होगी, नहीं, ऐसा नहीं होता है, कंटिन्यूस होता है, वही हम यहाँ पर आंसर लिखते हैं, ठीक है। तो इसका right answer option number D हो जाएगा। चलिए छठा प्रश्न देखते हैं। छठा प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, थोड़ा जूम कर लेते हैं। ओके, छठा प्रश्न चलिए पढ़ते हैं। छठा प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, जब प्रकाश की किरणें एक माध्यम से दूसरे माध्यम जिसका अपवर्तनांक पहले की तुलना में भिन्न है जाती है तो परिवर्तन क्या होता है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस पे मैं स्टार लगाऊंगा जरूर। और ये क्वेश्चन आया हुआ है कई बार कि जब भी भी रिफ्रैक्शन होता है, बेसिकली ये क्वेश्चन का मतलब ये है कि रिफ्रैक्शन के दौरान, अपवर्तन के दौरान किस चीज़ में परिवर्तन होता है, कौन-कौन सी चीज़ें बदलती हैं, ठीक है। तो एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना कि जब भी वर्तन होता है, रिफ्रैक्शन होता है, तो प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम जाती है, तो उसमें पहली चीज़ तो वेग में बदलाव होता है, बिल्कुल वेग आपका बदलता है। उसके अलावा तरंग दैर्ध्य भी आपका बदलता है, पर जो आवृत्ति होती है कोई भी चेंज नहीं होता है, there will be no change in frequency. तो फ्रीक्वेंसी के अंदर कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। तो जहाँ जहाँ पहली चीज़ तो आवृत्ति आ रही है वो ऑप्शन गलत हो जाएंगे, बी भी नहीं होगा, सी भी नहीं होगा और पहला वाला भी नहीं होगा, तो ऑटोमेटिकली हमारा डी आंसर हो जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। और सभी बच्चों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। अब मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहूँगा, रिलेशन क्या होता है। चलो ये समझ में आ गया, बदलता है। तो ये बदलता किसके आधार पर है? म्यू के। तो म्यू जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है वी के, जिसका जितना ज़्यादा म्यू यानी कि अपरिवर्तनांक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, उसमें वेग उतना ही ज़्यादा, और तरंग दैर्ध्य का भी सेम होता है। तरंग दैर्ध्य का भी माध्यम के अपरिवर्तनांक यानी कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे दोनों डिपेंड करते हैं, और दोनों कैसे करते हैं? इन्वर्सली प्रोपोर्शनल यानी कि व्युक्त क्रमानुपाती। ठीक है, तो यहाँ से ये वाली चीज़ भी आप अच्छे से याद कर लेना। तो ये हमारा छठा प्रश्न हो गया। चलिए अगला चलते हैं सातवें प्रश्न पे। सातवां प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। सातवां प्रश्न कह रहा है एक मनुष्य दृष्टि वैषम्य दोष से पीड़ित है, यानी कि एस्टिग्मेटिज्म। ये मैंने आपको बताया था, ये कौन सी बीमारी होती है, चलिए देख लेते हैं एक बार। उसका मुख्य कारण क्या है? आंख, आंख के लेंस से रेटिना की दूरी बढ़ जाती है, आंख के लेंस की रेटिना की दूरी घट जाती है, कॉर्निया गोलीय नहीं है, आंख की असमंजन क्षमता कम हो जाती है। चलिए फटाफट इसका जवाब दीजिए। यहाँ पर जिस बीमारी की बात हो रही है वो कौन सी है? एस्टिग्मेटिज्म। ठीक है, एस्टिग्मेटिज्म जिसको हम बोलते हैं दृष्टि वैषम्य। चलिए फटाफट जवाब दीजिए। बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं बच्चे डी, वेरी गुड। ठीक है, अब देखिए पहली चीज़ तो ये बीमारी कौन सी थी? <clears throat> ये बीमारी जो होती है जिसमें इंसान जो होता है वो जो ऊर्ध्वाधर रेखाएं होती हैं, जो लाइनें होती हैं और जो क्षैतिज लाइनें होती हैं, उसके अंदर वो आ, अच्छे से समझ नहीं पाता उनको, तो उसको आकार में परिवर्तन दिखाई पड़ता है। तो जो आकार होते हैं वस्तुओं के, उसके अंदर उसको समझ नहीं आता कि सही क्या है। तो अगर आप ये देखेंगे ये किसकी वजह से होता है, तो बिल्कुल सही आँख की जो समंजन क्षमता होती है वो कम हो जाती है, यानी कि accommodation, power of accommodation of eyes, eyes की जो पावर होती है, जो शक्ति होती है वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से ये वाली बीमारी होती है। तो इसमें तो कोई बड़ी तथ्य की बात नहीं है, बस एक तथ्य आपको याद रखना है और ये एक अच्छा प्रश्न यहाँ से बनता है। ठीक है, चलिए ये क्वेश्चन हो गया, इसमें तो कोई डिस्कशन की बात नहीं है। चलिए आठवें प्रश्न पे आते हैं। आठवां प्रश्न एक न्यूमेरिकल जैसा आपको दिख रहा है। <clears throat> चलिए इसके बारे में बात करते हैं।
अब ये क्या कह रहा है, जल का अपवर्तनांक अगर 1.33 है तो जल में प्रकाश की चाल कितनी होगी। अब ये भी अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको छोटा मोटा कैलकुलेशन करना पड़ेगा, कोई बड़ी कैलकुलेशन यहाँ पर आपको नहीं करनी है, बट स्टिल पॉइंट में है तो चलिए इसको समझ लेते हैं, ठीक है। अब आपको यहाँ पर देखो क्या दिया हुआ है, अपवर्तनांक दिया हुआ है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया हुआ है कितना, 1.33। आपको बताना है speed of light in the water, पानी के अंदर स्पीड यानी कि प्रकाश की चाल कितनी होगी। अभी मैंने आपको वैसे बताया था, पहले ही बताया था, म्यू का जो फॉर्मूला होता है वो सी बाय वी होता है। म्यू किसके बराबर होता है, सी बाय वी. अब अगर मैं इसके तहत चलूँ तो वी किसके बराबर हो गया, वी हो गया सी बाय म्यू। वी किसके बराबर हो गया, सी बाय म्यू। अब मुझे एक चीज़ यहाँ पर बताओ, यहाँ पर म्यू जो है ये आपको प्रश्न में दिया हुआ है 1.33, तो चलिए इसका मान इसमें रख लेते हैं। तो v जो हो जाएगा पानी के अंदर, तो ये हो जाएगा, अच्छा c कितना होता है, तीन इंटू दस की घात आठ, डिवाइड करेंगे 1.33, तो अप्रॉक्सली मुझे फटाफट बता दीजिए इसका जवाब क्या होगा। समझ में आ रहा है? ओके, अब देखिए 1.33 जो है इसको मैं इसको ही सॉल्व करना है, ठीक है। तो ये अप्रॉक्स कितना होगा तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। I think देखिए देखने वाली बात है कि ये तीन से तो कम ही होगा, बिकॉज ये 1.33 है तो तीन से ये कम होने वाला है, बट ज़्यादा कम नहीं होगा, तो इसका right answer option number B हो जाएगा। 2.25 आप निकाल के भी देख लेना, यही आएगा। बट मेरा पॉइंट यहाँ पर यह है बताना कि आप अप्रॉक्सीमेशन भी लगा सकते हैं, आप अप्रॉक्सीमेट भी इसका जवाब दे सकते हैं। तो आपको बस करना कुछ नहीं, आपको पता है कि तीन बटा अगर एक करूँगा तो तीन आएगा, तीन बटा point one point three three करूंगा तो ये इसको कम करेगा, और ये इसको कम करेगा तो काफ़ी कम, ज़्यादा कम नहीं होगा बट थोड़ा सा कम होगा, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो बिना कैलकुलेशन के भी आप अंदाज़ा लगा के भी आंसर को देख सकते हैं। बाकी ऑप्शन में क्या दिक्कत है कि ये तीन से ज़्यादा तो हो ही नहीं सकता, तो ये वाला ऑप्शन तो वैसे भी नहीं होगा, ये वाला ऑप्शन भी नहीं होगा, और इतना कम भी नहीं होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर सभी को? चलिए ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number ninth. Okay, question number ninth आपके सामने है, चलिए फटाफट इसका जवाब दीजिए नाइन्थ वाले क्वेश्चन का। क्वेश्चन मैं एक बार पढ़ देता हूं।
क्वेश्चन कह रहा है सूर्योदय के ठीक पहले सूर्य का दिखाई देने का क्या कारण है। ये सारी चीज़ें मैंने आपको थ्योरी में पढ़ाई है, अब उसको बस क्वेश्चन में बदल दिया है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर बताना है कि जो सूर्य होता है वो अपने उगने से पहले ही हमें दिखाई पड़ जाता है, इसका कारण क्या है। तो मैंने आपको ये चीज़ें बताई थी ऐसा क्यों होता है, किसकी वजह से होता है। तो ये वही लॉजिक है, जब आपको तल जो होता है, जो नीचे तल आपको स्विमिंग पूल के नीचे दिखता है, वो तल आपको ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है। तो ये वही सेम चीज़ है, सूर्य उगने से पहले हमें दिख जाता है और ढलने के बाद भी हमें दिखता है। ये दोनों के दोनों जो कारण होते हैं ये अपवर्तन का कारण होता है, यानी कि रिफ्रैक्शन का इसका कारण है। देखो ज़्यादातर जो क्वेश्चन होते हैं वो इस तरीके के बनते हैं थ्योरेटिकल, तो आपको ये सारे एग्जाम्पल्स आ जाने चाहिए कि ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे का क्या कारण है, इसके पीछे की क्या घटना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ध्यान रखना स्कैटरिंग नहीं होगा, स्कैटरिंग जो होता है वो तो कलर के लिए होता है, आकाश का जो कलर होता है वो ब्लू क्यों होता है, सूर्य जो होता है वो सूर्योदय के टाइम लाल क्यों दिखता है। अगर ये सारे प्रश्न आते हैं तो ध्यान रखना, तो हमें स्कैटरिंग करना है, हमें प्रकाश का प्रकीर्णन करना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, बट अभी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये ध्यान रखना, सूर्योदय का उगने से पहले दिखाई देना, उगना, हाँ, और सूर्यास्त के बाद भी हमें सूर्य का दिखाई देना, ये दोनों हमारा रिफ्रैक्शन का कारण होता है, रिफ्रैक्शन की वजह से होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, दसवां। दसवां प्रश्न देखते हैं, निर्वात में प्रकाश की चाल किस पर निर्भर करती है। आपको बताना है वैक्यूम के अंदर स्पीड ऑफ लाइट जो होती है वो किस पे डिपेंड करती है। फटाफट सभी बच्चे इसका जवाब देंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है आपके सामने, सॉरी टेंथ है आपके सामने। अब देख लिए, सबसे पहले बात कर रहा है वैक्यूम की। वैक्यूम एक तरीके का मीडियम है जिसमें जो लाइट होती है वो मैक्सिमम स्पीड से चलती है, सबसे ज़्यादा स्पीड से चलती है। तो ये बोल रहा है निर्वात में प्रकाश की चाल किस पे निर्भर करती है, डिपेंड किस पे करती है, आवृत्ति पे, तरंग दैर्ध्य पे, प्रकाश स्रोत के वेग से, या उपरोक्त में से कोई नहीं। फटाफट बच्चे जवाब देंगे। डी, वेरी गुड, किसी पे डिपेंड नहीं करती है। ये एक ट्रिकी क्वेश्चन है, ये आपको ट्रिक्स फंसा सकता है। नन ऑफ दिस होगा इसका आंसर, क्योंकि ध्यान रखना निर्वात का, निर्वात के अंदर जो लाइट की जो स्पीड होती है वो किसी पे डिपेंड नहीं करती है, इसीलिए तो लाइट की जो स्पीड होती है वो कांस्टेंट होती है वैक्यूम में। वैक्यूम में सबसे ज़्यादा होती है तीन इंटू दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड, तो वो जो होती है वो किसी पे डिपेंड नहीं करती, बिकॉज माध्यम तो है ही नहीं, तो इसीलिए वो किसी पे डिपेंड नहीं करेगी। तो ये ट्रिकी क्वेश्चन है, ट्रिक वाला क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो टेंथ का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी, और कई बच्चों ने डी लिखा भी है, बहुत ही अच्छा सभी ने जवाब दिया है, सी नहीं होगा, डी आंसर होगा। हाँ फंस गया। तो यही सारे क्वेश्चन होते हैं जो आपको फंसाते हैं, सिंपल से क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, ग्यारहवां प्रश्न पढ़ते हैं।
ग्यारहवां प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन संभव है। चलिए अब किस पे प्रश्न आ गया, total internal reflection. Total internal reflection जो होता है लाइट का, वो कब पॉसिबल होता है, वो कब होता है, वो क्रिया जो है, वो इवेंट जो है वो कब होता है। तो ध्यान रखना है, आपसे क्वेश्चन में पूछा है वायु से कांच में प्रवेश करता है तब होता है, निर्वात से वायु में, वायु से पानी में या पानी से वायु में, air to glass, vacuum to air, air to water या वाटर टू एयर। चलिए एक और अच्छा प्रश्न है ये, देखते कौन इसका सही जवाब देता है। और इसमें भी वही लॉजिक यूज़ करना है जो मैंने आपको सिखाया था, कंडीशंस लिखवाई थी। मैंने आपको बोला था कि टी I R यानी कि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए। चलो बच्चों के आंसर आ रहे हैं डी। देखो सिंपल सी चीज़ आपको मैंने बताई थी, सबसे पहले ध्यान रखना, जब भी आंतरिक, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है तो प्रकाश जो होती है, जो लाइट जो होती है वो जिस माध्यम से आती है उसी माध्यम में वापस चली जाती है। तो मैंने आपको क्या बताया था, इसमें भारी माध्यम से, डेंसर से रेयरर में आता है, है ना। इसमें ध्यान रखना, जो भारी माध्यम होता है उससे हल्के माध्यम में जाता है, ठीक है। अब यहाँ से देखें, यहाँ पर देखें भारी माध्यम और हल्का माध्यम क्या है। तो पहली चीज़ तो मैंने आपको बताई थी, निर्वात जो होता है वो सबसे, निर्वात जो होता है सबसे हल्का माध्यम होता है। फिर उसके बाद वायु आता है, तो वायु से कांच में तो नहीं जाएगी क्योंकि ये हल्के से भारी में जा रही है। निर्वात से वायु में भी नहीं जाएगी, निर्वात तो हल्के से भारी में जा रहा है। वायु से पानी में भी नहीं जाएगी, पानी से वायु में जाएगी। तो बिल्कुल सही बच्चों जवाब आप सभी ने दिया है। तो वाटर से एयर जो होता है ये भारी से हल्के माध्यम में होता है। तो ये कंडीशन होनी ज़रूरी है अगर आपको टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन यानी कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन करवाना है। अब इसमें एक और भी होता है कि और क्या चाहिए। एक और कंडीशन ये होती है कि ये जो आपका आई होता है, एंगल ऑफ जो इंसिडेंस होता है वो आपके क्रांतिक कोण से ज़्यादा होना चाहिए। अगर आपको पूर्ण आंतरिक परावर्तन कराना है तो आपका जो आई होता है यानी कि अपवर्तन, सॉरी जिसको हम बोलते हैं आपतित कोण यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंस, वो आपके क्रांतिक कोण यानी कि क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा होना चाहिए। ये दो कंडीशंस मिला के आप टी I R यानी कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन को समझा सकते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो इसका right answer option number D हो जाएगा। चलिए बारहवां प्रश्न देखते हैं। बारहवां प्रश्न कह रहा है व्यक्ति के स्पष्ट देखने के लिए न्यूनतम दूरी। बहुत ही सरल सा प्रश्न है, ये प्रश्न भी हमने किया हुआ है, फैक्ट बेस्ड ये क्वेश्चन है, तो इसमें I think किसी को कोई डाउट नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो ध्यान रखना स्पष्ट देखने के लिए यानी कि क्लियरली देखने के लिए आप किसी चीज़ को पढ़ सकें तो उसके लिए हम ध्यान रखना मिनिमम की जब बात करते हैं तो 25 सेंटीमीटर होता है, मैक्सिमम तो हम कहीं कहीं तक भी देख सकते हैं, अनंत तक। तो मैक्सिमम दूरी होती है अनंत तक, मिनिमम होती है 25 सेंटीमीटर। इसमें तो I think कोई डाउट किसी को नहीं होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फोर्टीन हो गया, तेरहवा, ठीक है, तेरहवा प्रश्न।
तेरहवां प्रश्न क्या कह रहा है, रेगिस्तान में मृग तृष्णा किस प्रक्रिया के कारण दिखाई देता है? वेरी गुड, अच्छा प्रश्न है। जो डे-, डेजर्ट में मिराज बनते हैं उसका कारण क्या होता है? मिराज मैंने आपको अच्छे से समझाया था और मैंने आपको बताया था मिराज के अंदर होता क्या है, हमें धोखा होता है, हमें ऐसा लगता है कि सामने वाली जगह पर पानी है बट वहाँ पानी नहीं होता है, तो वो असल में एक मिराज है, एक तरीके का इल्यूज़न है जिसकी वजह से हमें धोखा दिखता है, धोखा होता है। ये हम सड़क पे भी देखते हैं। तो इसका कारण क्या होता है, तो ध्यान रखना व्यतिकरण नहीं होता, इसका कारण होता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। पूर्ण आंतरिक परावर्तन के मैंने आपको कई उदाहरण भी बताए थे, जैसे कि, अ, जो हमारा डायमंड होता है वो चमकता है, जिसमें एक मिराज भी मैंने आपको समझाया था। तो ये सारे जो, अ, ऑप्शंस होते हैं ये टी आई आर के ऑप्शन होते हैं। टी I R का मतलब भी मैंने आपको पिछली स्लाइड में भी समझाया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है कि जो मिराज बनते हैं उसका कारण क्या होता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं फोर्टीन्थ क्वेश्चन पे। फोर्टीन्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने, किसने ज्ञात किया? हमें पता है कि जो वेग होता है प्रकाश का उसके बारे में किसने बात करी है, तो चलिए फटाफट किसने सबसे पहले डिस्कवर किया था कि लाइट की स्पीड क्या होती है, ठीक है। ये ऐप के थ्रू ही चल रही है क्लास। चलिए फोर्टीन्थ का आंसर दीजिए। काफ़ी बच्चे कह रहे हैं सी, बिल्कुल रोमर इसका राइट आंसर है। अब ये भी फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, इसमें तो I think किसी को कोई भी, अ, डाउट नहीं होनी चाहिए। तो इसका right answer option number C होगा। गैलीलियो जो थे, मैं बता देता हूँ, ये इनर्शिया के ज़्यादा बात करते हैं। जब हम इनर्शिया यानी कि जड़त्व की बात करते हैं ना, जड़त्व का नियम पढ़ते हैं, तब वहाँ पर हम गैलीलियो की बात करते हैं। न्यूटन आपको पता ही है, माइकलसन I don't know कहाँ से आए हैं, बट न्यूटन हमें पता ही है फोर्स के जो लॉज होते हैं। और रोमर जो थे जिन्होंने पहली बार जो था वेग का बारे में बात करी थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बात समझ में आ गई। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, पंद्रहवा प्रश्न। पंद्रहवा प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, प्रकाश की चाल सर्वाधिक कहाँ होती है? अभी हमने देखा था कि जो लाइट की स्पीड होती है वो किस पे डिपेंड करती है, म्यू पे। तो जो म्यू होता है वो समानु, व्युक्त क्रमानुपाती होता है वेग के, अभी मैंने बताया था। तो जिसका जितना ज़्यादा अपवर्तनांक उसका वेग उतना ही घट, और जिसका वेग सबसे ज़्यादा उसका म्यू सबसे कम। तो सबसे कम म्यू किसका होता है, जो सबसे हल्का माध्यम होता है। तो <clears throat> सर एनिमल को भी दिखाई देते हैं क्या? नहीं, मुझे अब आइडिया नहीं है इसका, तो एनिमल को भी दिखाई देते ही होंगे, है ना, बिल्कुल दिखाई देते होंगे। ठीक है, तो देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको बस देखना है सबसे हल्का माध्यम यहाँ पर कौन है। देखो अगर यहाँ पर निर्वात होता तो निर्वात होता, बट अभी यहाँ पर वैक्यूम नहीं है, निर्वात नहीं है, तो ध्यान रखना हवा, हवा में सबसे ज़्यादा वेग होगा। क्यों? क्योंकि हवा इन सब के कंपैरिजन में सबसे हल्का माध्यम है। जितना ज़्यादा हल्का माध्यम होगा उतना ज़्यादा उसके अंदर जो लाइट है उसकी चाल होगी। क्लियर है? तो इसका right answer option number A है, सी नहीं है, सी नहीं है। ठीक है, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सोलवा। सोलवा क्वेश्चन कह रहा है प्रकाश की प्रकृति के बारे में सिद्धांत सर्वप्रथम किसने दिया था? प्रकाश की प्रकृति, लाइट जो है वो कैसी है, लाइट की प्रॉपर्टी क्या है, क्या लाइट एक वेव है, क्या लाइट एक पार्टिकल है यानी कि कण है, ये सारी जो चीज़ें हैं। ठीक है, तो ध्यान रखना कि जो लाइट का नेचर है, लाइट की जो प्रकृति है, इसके बारे में अगर हम बात करें तो किसने किया था उसके बारे में बात करना है, तो ध्यान रखना हाइगन्स ने किया था। हाइगन्स के प्रिंसिपल भी आते हैं, हाइगन्स थ्योरी ऑफ लाइट भी आता है, जिसमें बोलते हैं कि जो लाइट है, डुअल नेचर ऑफ लाइट भी हम पढ़ते हैं कि जो प्रकाश है, देखो प्रकाश एक ऐसी आ, कैटेगरी है, एक ऐसी चीज़ है जिसको समझना बहुत ज़्यादा मुश्किल था साइंटिस्ट के लिए। तो कईयों को लगता था कि प्रकाश एक तरंग है, एक वेव है, कईयों को लगता था प्रकाश एक कण है, पार्टिकल है, जिसमें हम फोटोन के बारे में पढ़ते हैं। ठीक है, तो आज तक भी पता नहीं चला है। तो हम बोलते हैं कि जो प्रकाश होता है वो दोनों तरीके से काम करता है, कभी-कभी वो तरंग के हिसाब से चलता है, कभी-कभी वो कणों के हिसाब से चलता है, तो इसीलिए उसमें दोनों तरीके के गुण होते हैं। तो इसीलिए हम उसको जो बात करते हैं, अभी तो सिर्फ साइंटिस्ट का नाम पूछा है तो वो हाइगन्स ने हमें दिया था, बाकी इसका कोई भी आंसर करेक्ट नहीं होगा। तो ये भी एक तथ्य बेस्ड, एक फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, तो ये भी आपको आना चाहिए। तो इसका right answer option number A हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं, सेवनटीन्थ। सेवनटीन्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, जब प्रकाश की किरण वायु से, वायु से पानी में गमन करती है तो यह, यानी कि आपको इंग्लिश में बोल रहा है when light travels from air to water then, तो आपको पता है ये एयर से वाटर में आ रही है, एयर से वाटर में आ रही है, यानी कि हल्के से भारी माध्यम में आ रही है, तो क्या होगा? तो ये भी मैंने आपको सिखाया था। अगर आपका माध्यम समझ लो ये एयर से वाटर में आ रही है, तो हल्के से किस में आ रही है, भारी में आ रही है, तो इस केस में ध्यान रखना प्रकाश जो होता है वो अभिलंब से झुक जाता है, यानी कि उसकी तरफ मुड़ जाता है। बात समझ में आ गई। और अगर ये भारी माध्यम से हल्के माध्यम में आता है, समझ लो ऊपर वाटर है नीचे एयर है, तो इस केस में ध्यान रखना ये अभिलंब से दूर की तरफ चला जाता है। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पर ऑप्शंस को मिलाता हूँ तो पहला ऑप्शन कहता है अभिलंब की ओर झुक जाता है, बिल्कुल सही है, यही तो मैंने बोला है। हल्के से भारी में जाएगा तो वेग घटेगा, वेग घटेगा तो वो अभिलंब की तरफ मुड़ जाएगा, अभिलंब से परे हट जाएगा, गलत। विचलित नहीं होगा, गलत। विचलित तो होगा क्योंकि परावर्तन तो सॉरी अपवर्तन तो होगा बिकॉज माध्यम चेंज हुआ है। परावर्तित हो जाती है, गलत। रिफ्लेक्ट नहीं होती, रिफ्रैक्ट होती है। तो इसका right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट आता है एटीन्थ क्वेश्चन। चलिए एटीन्थ क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। प्रकाश तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे हैं, इस कथन की पुष्टि किसके द्वारा की जा सकती है? अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी मैंने आपको समझाया था। देखिए समझिए इस बात को कि दो तरीके की तरंगे होती हैं। वैसे हम ये साउंड में भी पढ़ते हैं जब हम ध्वनि के बारे में पढ़ते हैं, पर मैं यहाँ बताना चाहता हूँ क्या कि जो प्रकाश की तरंगे होती हैं वो अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। दो तरीके की तरंगे होती हैं, अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ, लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स। लॉन्गिट्यूडनल जो होती है उसका एग्जाम्पल होता है साउंड। तो ये जो साउंड होता है, साउंड जो होती है ये अनुप्रस्थ नहीं होती, ये अनुदैर्ध्य होती है। वैसे ही प्रकाश क्या होती है, अनुप्रस्थ तरंगे। तो अगर कभी हमें ये देखना हो कि कौन सी तरंग कौन सी है तो उसके लिए हम उसका इस्तेमाल करेंगे जो एक में होता है दूसरे में नहीं होता, और वो होता है ध्रुवन। ध्रुवन यानी कि पोलराइजेशन। तो ध्यान रखना, पोलराइजेशन जो होता है वो साउंड में नहीं होता है, वो सिर्फ और सिर्फ प्रकाश में यानी कि लाइट में होता है। तो अगर आपको देखना है कि कौन सी तरंग कौन सी है तो बस देख लीजिए ध्रुवन किस में हो रहा है। तो जिसमें भी ध्रुवन हो रहा है, जिसमें भी पोलराइजेशन हो रहा है, इसका मतलब ये है कि वह लाइट अनुप्रस्थ है, वह लाइट हमारी ट्रांसवर्स ऑफ नेचर की है। क्लियर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बाकी व्यतिकरण, विवर्तन, अपवर्तन दोनों में होता है, साउंड में भी होता है, लाइट में भी होता है। तो इनकी सहायता से हम नहीं बता सकते कौन सी तरंग कौन सी है। बात समझ में आ गई? तो ध्यान रखना, यहां से ये क्वेश्चन भी बन सकता है। साउंड में ध्यान रखना ध्रुवन नहीं होता, साउंड में <coughs> यानी कि अपने ध्वनि के अंदर विवर्तन सॉरी ध्रुवन की क्रिया नहीं होती। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, उन्नीसवां। उन्नीसवां क्या कह रहा है, स्पष्ट रूप से कटा हुआ हीरा चमकदार दिखाई देता है। ये अभी मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था, देखते हैं कौन इसका सही जवाब देता है। आपने कई बार देखा होगा जो हीरा होता है वो काफ़ी ज़्यादा चमकता है, शाइनिंग होता है, है ना, जैसे कहते हैं ना हीरे की चमक, तो वो हीरे की चमक यूँ होती है बिकॉज हम हीरे को इस तरीके से काटते हैं, कटिंग उसकी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। हीरा जो होता है वो चमकने का उसका सबसे बड़ा कारण होता है उसकी कटिंग, उसको किस तरीके से किस एंगल पर काटा जाता है, और उसका भी कारण होता है। उसका कारण ये होता है कि हम प्रकाश को अंदर ही अंदर ही अंदर हम उसको परावर्तित यानी कि रिफ्लेक्ट कराते जाएं, और इसका मतलब होता है अंदर माध्यम के अंदर ही प्रकाश परावर्तित यानी कि रिफ्लेक्ट होता रहे, तो वो हमारा क्या होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। इसका उदाहरण मैंने अभी आपको बताया भी था जब हमने मिराज की बात करी थी, ठीक है। तो अगर जब भी हीरे की चमक के बारे में पूछा जाए तो टी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के बारे में आपको आंसर आना चाहिए। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। बीसवां प्रश्न देखते हैं। बीसवां प्रश्न क्या कह रहा है, वस्तु के समान आकार का प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है। ये क्वेश्चन भी हमने कई बार किया है, देखते हैं कौन इसका सही जवाब हमें देता है। चलिए फटाफट इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए। चलिए 25 क्वेश्चन पूरे कर लेते हैं आज। तो ध्यान रखना, हमें बात कर रहा है समान आकार की। समान आकार का मतलब होता है कि जो आपका ऑब्जेक्ट की हाइट है वही आपके इमेज की हाइट हो। अब यहाँ प्रश्न में कहीं पर भी नहीं दिखा दिया हुआ कि प्रतिबिंब कैसा होना चाहिए, क्या प्रतिबिंब वास्तविक होना चाहिए, क्या वो प्रतिबिंब हमारा आभासी होना चाहिए, वर्चुअल के रियल। तो ध्यान रखना ऐसा कुछ भी नहीं दिया हुआ, यहाँ सिर्फ और सिर्फ साइज़ की बात हो रही है। तो साइज़ की जब बात होती है तो पहली चीज़ तो क्लियर है कि प्लेन मिरर में तो मिलता ही मिलता है, पर हमें पता है कि हमें अवतल के अंदर भी मिलता है। जब हमारा ऑब्जेक्ट सी पर होता है तब हमारी इमेज का साइज भी सेम होता है। तो इस पर्टिकुलर केस के अंदर दोनों का आकार सेम होता है, तो दोनों के अंदर हमें सेम आकार का प्रतिबिंब मिल सकता है, मिलता है। पर यहाँ पर अगर थोड़ा सा वो चेंज कर दें, आपको बोल दें वास्तविक प्रतिबिंब किस में मिलता है, तो वास्तविक बोलेंगे तो ये वाला करना है, और अगर आपको पूछेंगे आभासी किस में बनता है तो ये वाला करेंगे। ठीक है, अभी एज सच इन दोनों में यहाँ पर हमें नहीं बताया गया रियल है कि वर्चुअल है, तो हम दोनों का आंसर इसमें सही लिखेंगे। तो इसका right answer option number D हो जाएगा। चलिए इक्कीसवां क्वेश्चन देखते हैं। सूर्य की किरण को एक स्थान पर केंद्रित करता है, Who accumulate light rays at a single point. कई बार आपने देखा होगा कि सूर्य से जो प्रकाश आ रहा है वो सीधा आ रहा है, पर अगर मैं इसके आगे एक ऐसा लेंस रखूं जो सारी लाइट को एक बिंदु पर केंद्रित कर दे तो वो कौन कर सकता है? तो हमें पता है वो कौन करेगा, कॉन्वेक्स। कौन करेगा? कॉन्वेक्स, क्योंकि कॉन्वेक्स लेंस का काम होता है क्या करना, कॉन्वर्स लेंस का काम होता है। अच्छा, यहाँ पर लेंस की बात नहीं हो रही है, यहाँ पर सारे दर्पण की बात हो रही है। तो दर्पण के अंदर अगर बात करें तो दर्पण में हो जाएगा कॉनकेव, दर्पण में हमारा हो जाएगा कॉनकेव यानी कि अवतल। अवतल जो होता है वो प्रकाश की किरणों को एक पॉइंट पर केंद्रित करेगा। या आपने कई बार डिश वाली जो ऐसी आ, जो हमारी ये होती है ना छतरी, उसका काम बेसिकली यही होता है। ठीक है, तो वो डिपेंड करता है। अगर लेंस की बात करते हैं तो लेंस में हमारा कॉन्वेक्स होगा, उत्तल होगा, पर अगर दर्पण में बात करें तो दर्पण में हमारा कौन सा होता है, कॉनकेव यानी कि अवतल। तो इसका right answer option number B हो जाएगा। बात समझ में आ गई सभी को। अगर यहाँ पर आपसे पूछते कौन फैलाता है तो हमारा उल्टा आंसर हो जाएगा, तब हमारा उत्तल हो जाएगा। बात समझ में आ गई, क्लियर? यस। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, बाईसवां।
बाईसवां भी एक सिंपल सा फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, आपसे पूछा गया है, ठीक है, आपसे पूछा गया है दूरबीन का आविष्कार किसने किया है। बाइनोकुलर्स जो हम यूज़ करते हैं, जो हम दूरबीन देखते हैं, जिससे हम दूर की चीज़ पास देखते हैं, उसका आविष्कार किसने किया था। तो ये भी एक तथ्य पे आधारित प्रश्न है और इसका जवाब आप मुझे फटाफट दीजिए कमेंट बॉक्स में, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए है क्या गैलीलियो ने किया था, गुटनबर्ग हो गया, एडिसन हो गया या ग्राहम बेल हो गया। देखो दो चीज़ तो क्लियर है, ग्राहम बेल और एडिसन तो बिल्कुल भी नहीं है। ग्राहम बेल जब हम फ़ोन की बात करते हैं, एडिसन, थॉमस एडिसन जब हम बल्ब की बात करते हैं तो नहीं। गुटनबर्ग के बारे में मैं नहीं जानता, तो इसका राइट आंसर गैलीलियो होगा। ध्यान रखना गैलीलियो का लॉ इनर्शिया में भी पढ़ते हैं और यहाँ पर भी पढ़ते हैं, पर यहाँ ध्यान रखना आविष्कार के रूप में पढ़ते हैं। तो उन्होंने जो दूरबीन है, जो हमारी बाइनोकुलर्स होती है, उसका उसने आविष्कार किया था। तो ये जस्ट एक फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं तेईसवां। तेईसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, परावर्तन में प्रकाश निम्न गुण नहीं बदलता। ये अभी मैंने आपको बताया था, जब भी रिफ्लेक्शन होता है, पहले हमने रिफ्रैक्शन की बात करी थी, तो अगर रिफ्लेक्शन की बात करें तो भी ध्यान रखना फ्रीक्वेंसी जो होती है वो चेंज नहीं होती है, फ्रीक्वेंसी जो होती है वो चेंज नहीं होती है। तो आपको बोल रहा है light does not change during reflection, velocity, wavelength, आवृत्ति या फिर इनमें से कोई नहीं। Okay, Gutenberg printing press, okay ठीक है। तो ध्यान रखना इसका आंसर भी आवर्ती होगा, दोनों में ध्यान रखना रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन दोनों के केस में ये होगा। अच्छा कोई बच्चा बोलते सर we कैसे बदल रहा है, देखो वी की दिशा बदल गई ना, वेलोसिटी कब बदलती है, जब परिमाण भी बदलता है और दिशा भी बदलती है। तो वेलोसिटी बदल रही है इन टर्म्स ऑफ डायरेक्शन, दिशा के आधार पर आपकी जो वो होती है वो बदलती है, ठीक है। और तरंग दैर्ध्य तो बदलता ही है, बिकॉज टकराने के बाद तरंग दैर्ध्य चेंज होता है, तरंग दैर्ध्य का मतलब होता है उसका आकार, ठीक है, पर जो फ्रीक्वेंसी होती है वो सेम नहीं रहती। मोबाइल फ़ोन की खोज मुझे आइडिया नहीं है सिसोदिया, ठीक है। चलिए अगला चलते हैं चौबीसवां क्वेश्चन। चौबीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है निम्न में से कौन सा प्राथमिक रंग नहीं है, कौन सा इनमें से प्राइमरी कलर नहीं है। तो हमें पता है प्राइमरी कलर होते हैं आर बी जी, तो आर बी जी के तहत अगर देखें तो रेड ब्लू ग्रीन के अलावा जो भी कलर बचता है वो हमारा प्राइमरी कलर यानी कि हमारा प्राथमिक रंग नहीं होता है। तो अगर आप देखेंगे ऑप्शन नंबर ए काला, तो काला बिल्कुल नहीं होता है, पर हमें राइट आंसर की बात करनी है तो ऑप्शन नंबर ए यानी कि ब्लैक हो जाएगा। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन है, ये होमवर्क क्वेश्चन है आप सभी का, पच्चीसवां क्वेश्चन। तो इसका आप जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना और कल की क्लास में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन ये है, प्रकाश का रंग कौन निर्धारित करता है? Colour of light, sorry colour, हाँ लाइट का जो कलर होता है वो किसके द्वारा आइडेंटिफाई हुआ जा किया जा सकता है?
तरंग दैर्ध्य, आयाम, प्रकाश स्रोत के आसपास के वातावरण से या प्रकाश स्रोत के वेग से, ठीक है। तो इसका जवाब आप मुझे आ, कल की क्लास में देना। कल हम इसी को आगे कंटिन्यू करेंगे। कल लास्ट क्लास होगी हमारी ऑप्टिक्स की, जो भी बचे हुए क्वेश्चंस हैं मैं आपको कल करवा दूंगा, फिर परसों से हम नए चैप्टर की ओर चलेंगे, ठीक है। तो इसी के साथ आज की क्लास को मैं यहाँ एंड करता हूँ। सभी बच्चे अपना ध्यान रखना, खुश रहना। तब तक सभी को मेरी तरफ से जय हिंद, वंदे मातरम।